नमस्कार दोस्तों, मैं इंद्रजीत, आप सबका हार्दिक स्वागत है हमारे चैनल में। यदि चैनल में पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। साथ ही यदि आप prayas entrance exam, naveen prayas या फिर संकल्प शिक्षण संस्थान की तैयारी कर रहे हैं तो ज़रूर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज हम बात करेंगे, आपके कुछ प्रश्नों का जवाब देने की मैं कोशिश करूंगा, जो कि आपको फॉर्म भरते समय दिक्कत आ रही है, तो वो समाधान करने के लिए मैं आज आया हूं। तो चलिए देर ना करते हुए टॉपिक में आते हैं हम कि आपको जो प्रॉब्लम हो रहा है उसका सॉल्यूशन कैसे लेंगे। ठीक है, ये रहा फॉर्म। वर्ष 2024-25 में प्रयास आवासीय विद्यालय में प्रवेश हेतु प्रधान पाठक प्राचार्य का सत्यापन। ये फॉर्म आपको फॉर्म भरते समय केवल एक ही फॉर्म फिल करना है। आप बाकी भी कर सकते हैं, लेकिन एकदम ज़रूरी चीज़ें सिर्फ यही है, ये आपको करना ही होगा, अदरवाइज आपका जो फॉर्म है वो अनकम्प्लीटेड रहेगा। तो देखिएगा, आपको पूरा कंप्लीट फॉर्म भरना है, इनकम्प्लीट फॉर्म नहीं होना चाहिए। इसके लिए क्या करना पड़ेगा, आप जिस विद्यालय में आप पढ़ाई अभी कर रहे हैं, अध्ययनरत है, वहाँ से आप क्या करेंगे, ये फॉर्म फिल कराएंगे आपके प्रधानाचार्य से। जैसे यहाँ देखिए श्री करके है, तो अगर बॉय है तो यहाँ नाम लिखेंगे, या फिर कुमारी, लड़की है तो कुमारी में टिक करके नाम लिखेंगे। फिर पिताजी का नाम रहेगा, वर्तमान में जिस विद्यालय में आप पढ़ाई कर रहे हैं उसका नाम रहेगा, साथ ही यह विद्यालय जो है कौन से ग्राम में है, उसके बाद ग्राम पंचायत, फिर विकास खंड और जिला। उसके बाद आपके प्राचार्य या फिर प्रधान पाठक का सील और साइन दोनों यहाँ लगेगा। और इसी को जो ऑनलाइन सेंटर में जहाँ फॉर्म भरेंगे वो क्या करेगा, इसको स्कैन कर अपलोड करेगा जब आप online form भरने जाएंगे। तो बच्चों का प्रश्न तो ये नहीं है, बच्चों का प्रश्न है कि इसके नीचे जो दिया है उसका क्या करेंगे। तो उसके बारे में मैं बता दूं आपको, इसकी आवश्यकता नहीं है। आप यहीं तक करेंगे, देखिए यहीं तक आप फॉर्म को क्या करेंगे, कट कर लेंगे और इतना ही फॉर्म आपको अपलोड करना है, इससे नीचे जाने की आवश्यकता नहीं है। और जो जाना चाहते हो जा भी सकते हैं, लेकिन पूरे डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए। जैसे छत्तीसगढ़ राज्य के निवासी होने का सक्षम राजस्व अधिकारी द्वारा जारी निवास प्रमाण पत्र तो है तो आप टिक करेंगे, और नहीं है तो फिर कट करना पड़ेगा। तो सबसे बढ़िया ऑप्शन ये है कि ऊपर ही यहीं तक कर पाएँ, है ना, नीचे को आप कट कर दें और उसको अपलोड ना करें, क्योंकि इसकी आवश्यकता भी फिलहाल नहीं है। साथ ही देखिएगा सेकंड नंबर में लिखा है राजस्व अधिकारी द्वारा स्थायी जाति प्रमाण पत्र तो बना होगा तो आप टिक कर सकते हैं। फिर ये आपका वर्ष 2023-24 में कक्षा आठवीं में प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण परीक्षा में शामिल होने संबंधी प्रमा प्रधान पाठक प्राचार्य द्वारा जारी प्रमाण पत्र। तो ये आप क्या कर सकते हैं, यदि आप उत्तीर्ण हैं तो आपका रिजल्ट फिर यहाँ डालना पड़ेगा, और यदि आप परीक्षा में शामिल हुए हैं तो केवल टिक करके आगे बढ़ सकते हैं। फिर है आपका, यदि परिवार नक्सल हिंसा से सीधे प्रभावित हैं तो, तो जिसका है वही कर पाएगा। साथ ही पांचवें नंबर से सबसे ज़्यादा मुझे कमेंट्स आए कि सर इसको कैसे करें, प्रवेश नीति के कंडिका एक दो तीन। तो यदि आप प्रयास कंडिका एक दो तीन ऐसा सर्च करेंगे तो कंडिका एक दो तीन के बारे में फुल डिटेल वीडियो मैंने कई बार बना के रखा है, तो वो आपको देखने को मिलेगा। साथ ही आपको मैं बताया था पिछले वीडियो में कि प्रवेश नीति के कंडिका एक दो तीन जो है वो परिशिष्ट आ ब सा यही है, है ना। तो उसको आपको क्या करना पड़ेगा, रीड करना पड़ेगा और उसके अनुसार अध्ययनरत होने का प्रमाण पत्र है ना, वो आपको देना पड़ेगा। तो फिर प्रमाण पत्र देने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले कंडिका एक दो तीन में देखना पड़ेगा कि आपका जो विद्यालय है उस क्राइटेरिया में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, है ना, फिर आप आगे बढ़ पाएंगे उसमें। तो इतना ना करते हुए आप इतना कर लेंगे, है ना, इसको स्कैन करके अपलोड करवा लीजिएगा तो भी आपका जो फॉर्म है वो सबमिट हो जाएगा, रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा। रजिस्ट्रेशन नंबर आपको संभाल के रखना है, वही आपको एडमिट कार्ड निकालते समय हेल्प करेगा, उसी के थ्रू एडमिट कार्ड निकलना है। चूँकि बहुत सारे बच्चे पिछले बार उसको घुमा लिए थे और बाद में बहुत प्रॉब्लम हुआ था उनको। साथ ही यदि फॉर्म भरते समय कुछ त्रुटि हुई है तो भी आप एकदम निश्चिंत रहें, कोई दिक्कत नहीं है। तीन दिनों का अतिरिक्त समय मिलता है लास्ट में आपको, है ना। जैसे सत्रह मई तक अभी फॉर्म भरना है, उसके बाद अट्ठारह, उन्नीस, बीस तारीख तक आप क्या कर सकते हैं, त्रुटि सुधार करा सकते हैं। चूँकि जो आपका एग्ज़ाम है वो नौ जून को होना है, इसलिए तो ये समझ आया होगा। कुछ बच्चे ऐसे भी हमें कमेंट्स कर रहे थे कि सर यदि हम ये जो आपका कंडिका एक दो तीन है या परिशिष्ट आ ब सा और द है, इन क्षेत्रों में नहीं आते हैं तो हम क्या करें, तो उसके लिए भी कोई दिक्कत नहीं है। naveen prayas में सिर्फ उन्हीं बच्चों का सिलेक्शन होगा जो ओबीसी और एससी से आते हैं, और naveen prayas के लिए कोई दिक्कत नहीं है, आप उस क्षेत्र में आए या ना आए, आप केवल ओबीसी कैटेगरी या फिर एससी कैटेगरी के होने हो, है ना। इसके बाद आप छत्तीसगढ़ के किसी भी कोने से आप फॉर्म भर सकते हैं, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है उसके लिए। तो एकदम निश्चिंत होकर आप फॉर्म भरें।
और यदि आप कंडिका एक दो तीन के अनुसार किसी क्षेत्र में आते हैं तो फिर आप कोई सा भी कैटेगरी का हो, चाहे वो बीसी हो, चाहे जनरल हो, चाहे एसटी हो, चाहे एससी हो, सभी के लिए है, कोई दिक्कत नहीं होगा उसमें, है ना। तो ये चीज़ों का आपको ध्यान में रखना है। और साथ ही यदि फॉर्म भरते समय कुछ त्रुटि हो रही है तो एकदम निश्चिंत रहें, त्रुटि सुधार करवा लीजिएगा लेकिन, है ना, नहीं तो पता चला कि गलत भी हो गया है और त्रुटि सुधार भी नहीं हुआ है, तो फिर आपको आगे चल के प्रॉब्लम हो सकते हैं। तो इन सभी समस्याओं का समाधान मैंने कर दिया है जो आपके कमेंट्स थे। अब आशा करता हूं कि आपको और कोई तकलीफ नहीं होगी फॉर्म भरने में। Thank you so much for listening and watching my video.